तो हेलो एवरीवन, कैसे हो? फिर से एक नई वीडियो के अंदर स्वागत है। तो आज का मेरा वीडियो का टॉपिक ये है कि जब मैंने अप्रैल में वीडियो शूट करी थी कि मेरी गाड़ी की Engine Light थी जो इधर आती है, इंजन माल फ़ंक्शन लाइट होती है, वो On हो गई थी। उनतीस अप्रैल को हुई थी, मैंने वीडियो से निकाल ली थी डिटेल्स। तो वो अब फिर से चालू हो गई है। इसके अंदर जो थी ना इंजन माल फ़ंक्शन लाइट होती है, तो तब क्या था, वो चली गई थी लाइट, जैसे कि आगे कुछ किलोमीटर चलाई तो अपने आप चली गई थी, क्योंकि गाड़ी बहुत दिन तक खड़ी रही थी। पर अब क्या है, इसके अंदर एक दो दिन हो गया, तो जो वो लाइट है इंजन माल फ़ंक्शन लाइट या Engine Light, वो अब जा नहीं रही। तो मैंने कुछ टेन पॉइंट्स हैं वो फाइंड करे हैं गाड़ी की जो ओनर मैनुअल होती है उसमें से कुछ पढ़ के, कुछ वेबसाइट वगैरह से और कुछ अपनी नॉलेज से। तो मैंने कुछ टेन पॉइंट नोट करे हैं। तो मैं अब आपको बता देता हूँ कि इन दस वजह से गाड़ी की जो इंजन माल फ़ंक्शन लाइट होती है, Engine Light होती है, वो On हो जाती है। तो एक बारी मैं आपको स्टार्ट करके भी दिखा देता हूँ गाड़ी की जो इसकी Engine Light है वो On है। सतासठ हज़ार छः सौ पचानवे गाड़ी चल चुकी है। इसको बंद कर लेते हैं। तो आप देखना जब मैं स्टार्ट करूँगा, देख लिया आप लोगों ने। और भी कुछ बहुत ज़्यादा छोटी मोटी दिक्कत है गाड़ी के अंदर, वो भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा। वाइब्रेशन वगैरह बहुत ज़्यादा है। ये उस पर दी सी एन जी पे, इसको पेट्रोल पे कर लेता हूँ। ये देख लो, मेरी ही गाड़ी है, दिखा देता हूँ। तो आप एक बार वाइब्रेशन वगैरह भी सुनो, आगे से आ रही है बोनट वाले एरिया से। तो मैं बेसिकली इस लाइट की बात कर रहा हूँ, इंजन माल फ़ंक्शन लाइट ये। तो मैंने कुछ टेन पॉइंट फाइंड करे हैं, तो वो मैं आपको दिखाऊंगा। उससे पहले आपको दिखा देता हूँ कि इंजन कितना ज़्यादा वाइब्रेट कर रहा है। यहीं से वाइब्रेशन सुन लो आप एक बारी। ये टर टर, एक तो फ्यूल जो इसके पीछे लगी हुई ना रेल इंजेक्टर सीएनजी वाली रेड रेड सी, एक तो ये भी करती है आवाज़। वाइब्रेशन आप ऐसे देखो, बहुत ज़्यादा कर रही है। मैं अपना अगर हाथ रखूँ तो ये देखो पूरा हाथ मेरा, आप यहाँ से भी देखो। तो आपने देख लिया। और इसकी इंजन माउंट वगैरह है जो, वो भी चेंज करवाने वाली और क्या, अंदर बैठ के बात करता हूँ मैं। तो आपने देखा कितनी ज़्यादा दिक्कत कर रहा है, कि कितनी ज़्यादा वाइब्रेशन हो रही है, और पिकअप वगैरह में भी इसकी थोड़ी सी कमी लग रही है। और इसकी जो क्लच प्लेट है वो भी लो हो चुकी है। जैसे मैं एकदम से एक्सेलरेट करता हूँ गाड़ी को तीसरे चौथे गियर में, तो पहले आरपीएम ऊपर चला जाता है, फिर बाद में गाड़ी जो रेस यानी कि मोमेंटम है वो आगे बढ़ाती है। और क्या प्रॉब्लम है इसके अंदर, आरपीएम देखो ऊपर नीचे हो रहा है अपने आप, जो इसकी नीडल है ना मीटर में आप देखना। मैं एक जगह रखने की कोशिश करता हूँ, ये आप देख सकते हैं जैसे हल्की हल्की ऐसे ऐसे कांप रही हो। ये तो मैं रेस दे रहा हूँ एक बारी, ये देखो एक नीचे जा रही है फिर ऊपर आ रही है, जैसे पटाखे मार रहा हो इंजन एक तरह का। तो चलो इसको कर दिया मैंने बंद। तो अब मैं कुछ आपको दस पॉइंट बताता हूँ जिनके कारण हमारी गाड़ी की जो होती है, हम पता लगा सकते हैं कि जो ये माल फ़ंक्शन लाइट है ये क्यों आई है। तो सबसे पहला पॉइंट क्या है, वो हमारा हो सकता है लूज या डैमेज, यानी कि ख़राब है कोई चीज़, यानी कि डैमेज है, या लूज है यानी कि ढीली है। जो हमारी गाड़ी की होती है गैस कैप होती है, उसका काम क्या होता है गैस कैप का? गैस कैप होती है जो कि फ्यूल के वेपर होते हैं उसको यानी कि एटमॉस्फेयर में बाहर जाने से रोकती है। जो फ्यूल होता है, जो हमारा गाड़ी के अंदर पेट्रोल वगैरह होती है, तो उसको क्या करती है बाहर यानी कि एटमॉस्फेयर के अंदर जाने से उसको रोकती है। लूज और damage gas tap, gas cap sorry. और सेकंड पॉइंट है मेरा, वो है फॉल्टी ऑक्सीजन सेंसर। मैं आपको बार बार इसलिए दिखा रहा हूँ क्योंकि बाहर क्या है शोर वगैरह हो रहा है, आपको सुनाई नहीं देगा। ऑक्सीजन सेंसर मैंने आपको पहले ही बताया हुआ है कि गाड़ी के इन पार्ट्स के साथ छेड़छाड़ नहीं करनी चाहिए, वो आप जाके देख लेना। तो ऑक्सीजन सेंसर आपको पता है मैनीफोल्ड के ऊपर लगा होता है, कैटलिक कन्वर्टर से ऊपर। ये क्या करता है, ये करता है मॉनिटर करता है हमारी गाड़ी की जो अमाउंट होती है ऑक्सीजन की एग्जॉस्ट गैस के अंदर जाने के लिए, यानी कि एग्जॉस्ट गैस होती है जो हमारी यानी कि धुएँ वाली पाइप होती है, उसके अंदर ऑक्सीजन का जो अमाउंट होता है उसको कंट्रोल करता है, कब ज़्यादा चाहिए कब कम चाहिए। अगर वो प्रॉपर वर्क नहीं कर रहा तो गाड़ी माइलेज भी कम देगी, और दूसरा जो हमारी गाड़ी की इंजन माल फंक्शन लाइट है वो भी आएगी। थर्ड है catalytic converter issue. Catalytic converter क्या होता है, जो कि हार्मफुल गैसेस होती है उनको कम करके रिलीज करता है गाड़ी के अंदर से, यानी कि इंजन से, जो गाड़ी का लगा होता है ना साइलेंसर वगैरह होते हैं, मफलर वगैरह, तो क्या हो सकता है, इंजन मिसफायर कर रहा है, कैटलिक कन्वर्टर के अंदर कोई कचरा वगैरह आ गया, मान लो सही से कंबस्चन नहीं हो रही गाड़ी के अंदर, तो कोई कचरा वगैरह है उसके अंदर, कोई ब्लॉकेज है उसके अंदर, मान लो कहीं से ब्लॉकेज मिट्टी वगैरह कुछ चली गई, वैसे तो जा नहीं सकती क्योंकि सील्ड होता है इंजन। वैसे ही एग्जांपल दे रहा हूँ, कोई डर्ट वगैरह कुछ होगी हो, ब्लॉकेज हो, तो ये होता है। तो मैं थोड़ा जल्दी इसलिए निपटा रहा हूँ क्योंकि छः मिनट चालीस सेकंड की तो वीडियो यहीं होगी और मैंने जल्दी निपटानी है। फोर्थ पॉइंट है मिस फायरिंग इंजन। मिस फायर तभी करेगा जब हमारी गाड़ी के इंजन, सॉरी गाड़ी के स्पार्क प्लग होती हैं, वो या तो जल चुके हैं या मान लो वर्क नहीं कर रहे सही से। तीन हैं इसके अंदर, तीन सिलेंडर इंजन है तो तीन स्पार्क प्लग है, चार सिलेंडर होता तो चार होते इसके अंदर। तो मिस फायर तब करेगी। और ये जो कट कट आवाज़ आ रही है ये तो उसकी है इंजेक्टर रेल की, और इंजन माउंट भी इसकी यानी कि एक ख़राब है। मैंने जब पीछे सर्विस कराई थी तब उन्होंने कहा था कि थोड़ी सी लो है पर अभी निकाल जाएगी, पर अब मेरे को लग रहा है कि डैमेज हो चुकी है उसकी। एक रियर वाली होती है, तीन लगी हुई है ना इसमें। फिफ्थ पॉइंट है mass air flow sensor issue. Air flow sensor क्या होता है? जो एयर फ्लो होती है हमारी गाड़ी के अंदर, यानी कि इंजन के अंदर जाती है, जो कि कंबस्शन के लिए बहुत हेल्पफुल होती है, तो उसका जो अमाउंट होता है एयर फ्लो का, यानी कि प्रेशर वगैरह होता है हवा का, उसको कंट्रोल करता है मास एयर फ्लो सेंसर। मैं इतनी आसान भाषा में समझा रहा हूँ जिससे कि आम जनता समझ पाए, जो थोड़ा सा टेक्निकल नॉलेज है जिसको गाड़ियों की, तो वो तो समझ आएगा मास एयर फ्लो सेंसर क्या होता है। सिक्स्थ पॉइंट है evaporative emission control system. Leak है या फिर उसके अंदर कोई कमी है, और इसका काम ये होता है जो हमारी गाड़ी का फ्यूल होता है उसको कलेक्ट करना या स्टोर करना, उसके वेपर होते हैं फ्यूल टैंक के अंदर ही स्टोर करना ताकि उनको बाहर ना जा पाए एटमॉस्फेयर के अंदर। फिर से बता देता हूँ, जो हमारी गाड़ी का मान लो पेट्रोल है टैंक के अंदर, तो उसके अंदर क्या होता है, वेपर होते हैं, पेट्रोल के अंदर वेपर होते हैं, तो उसको बाहर एटमॉस्फेयर में जाने से वो रोकता है, जिसके कारण पेट्रोल वगैरह ख़राब नहीं होता। आपने भी सुना होगा कि जैसे कि पेट्रोल होता है गाड़ी का, वो ख़राब नहीं होता क्योंकि वो सील्ड टाइप होता है, पर कुछ पता नहीं महीने के बाद उसकी एक्सपायरिंग डेट होती है पेट्रोल की, या तो वो उड़ जाता है या पड़े पड़े जम जाता है एक तरह का, पर पेट्रोल कभी फ्रीज नहीं होता, मैं आपको बता देता हूँ। वैसे ही सुना है कि जैसे पेट्रोल क्या होता है, जम जाता है, कभी देखा तो मैंने भी नहीं है। तो ये होता है इवेपोरेटिव एमिशन कंट्रोल सिस्टम। और सेवन्थ पॉइंट ये है exhaust gas recirculation valve issue. ये क्या होता है, ये जो गाड़ी के एमिशन होती हैं इसको कंट्रोल करता है और कम करता है, और जो हमारी गाड़ी की माइलेज वगैरह है, फ्यूल इकोनॉमी है, इसको यानी कि बढ़ा देता है, यानी कि जो गाड़ी की एवरेज वगैरह है वो कैसे आती है। आप लोग सोच रहे होंगे कि इतने ज़्यादा तो सेंसर है गाड़ी के अंदर, इन्हें कंफ्यूज कर दिया। देखो बहुत ज़्यादा सेंसर होते हैं, मेरी भी कोई इसमें वो नहीं है कमी। हर सेंसर का अलग एक काम होता है, किसी का है एयर फ्लो सेंसर को कंट्रोल करना, किसी को भेजना, किसी का अमाउंट कंट्रोल करना, किसी का प्रेशर कंट्रोल करना। तो यानी कि मान लो एयर फ्लो सेंसर है, वो क्या करता है, मैंने आपको बताया था एयर फ्लो का जो अमाउंट होता है उसको कंट्रोल करता है।
एट्थ ही हो सकता है हमारी गाड़ी का point intake air leak. Intake manifold होता है, गाड़ी के अंदर दो मैनीफोल्ड होती हैं। एक क्या होता है, जैसे मान लो ये पाइप है, ये इनटेक है, ये जो है अंदर है, यानी कि इंजन की बैक साइड में लगा, और सामने क्या होता है, गाड़ी का जो मैनीफोल्ड होता है, मैंने आपको बताया जिसका कैटलिक कन्वर्टर लगा होता है, उसको कहते हैं एग्जॉस्ट मैनीफोल्ड। और जो गाड़ी के पीछे लगा होता है और बीच में इंजन है और आगे एग्जॉस्ट मैनीफोल्ड है, तो एग्जॉस्ट मैनीफोल्ड होता है जो हमें सामने से दिख जाता है, जो इसके ऊपर रस्ट लगी होती है ना पाइप की, सिलेंसर वाली होती है, उसको आप कह लो एग्जॉस्ट मैनीफोल्ड। और जो पीछे होती है प्लास्टिक की डली हुई है इसके अंदर, बहुत गाड़ियों के अंदर है प्लास्टिक की, लोहे की तो शायद किसी की भी नहीं देखी मैंने, बलेनो वगैरह की भी प्लास्टिक की है, पर वो प्लास्टिक ऐसा है कि ये नहीं कि ज़्यादा हीट होने से गल जाए, ऐसा नहीं, अच्छी क्वालिटी का प्लास्टिक है, एबीएस होता है वो। तो वो क्या होता है, इनटेक मैनीफोल्ड होता है, वो या तो लूज हो चुका है या डैमेज हो चुका है, या उसकी जो गास्केट वगैरह है वो ख़राब हो चुकी है। गास्केट क्या होती है, जैसे एक मान लो कि पुर्जा है, मान लो कि कोई पार्ट है जो कनेक्ट होता है किसी चीज़ के साथ, बीच में जैसे रबर टाइप या कोई सील वगैरह लगी होती है, उसको कहते हैं हम गास्केट। नाइन्थ ये है थ्रोटल बॉडी पोजीशन सेंसर। ये क्या होता है, जब हम गाड़ी को एक्सेलरेट करते हैं तो ये गाड़ी का क्या होता है कि कितना गाड़ी को धुआं चाहिए मॉनिटर करता है पोजीशन ऑफ थ्रोटल। यानी कि जैसे मान लो कि आप, मैं कैसे बताऊँ, थ्रोटल क्या होता है, थ्रोटल की तो यही होता है, आपको पता है एक्सेलरेटर होता है, और उसके ऊपर सेंसर लगे होते हैं कि इस टाइम पे गाड़ी को इतना ज़्यादा यानी कि फ्यूल बर्न करना है, फिर कंबस्चन करनी है, ये करना है, कंबस्चन तो हो ही रही होती है। तो नाइन्थ ही होता है। टेंथ ही होता है समथिंग, जैसे मान लो इंग्लिश नहीं हिंदी में ही बता देता हूँ, जैसे कि मान लो कोई सेंसर है, कोई वो है, मान लो कोई प्लग वगैरह है, वैसे एग्जांपल दे रहा हूँ, कोई नट है वो ढीला हो चुका है, जैसे मान लो कभी गाड़ी का आपने देखा होगा कि गाड़ी हम कैसे कोई पहाड़ पे चढ़ा रहे हैं, कोई रैंप पे चढ़ा रहे हैं, तो गाड़ी क्या है नीचे से अंडर बॉडी लग जाती है उसकी, या तो जो ये होता है हमारा गाड़ी का रनिंग बोर्ड ये लग जाता है, या सामने से भी गाड़ी लग जाती है, जैसे मान लो बम्पर टूट गया, फिर नीचे गाड़ी से का जो चैम्बर वगैरह होता है या कोई रबड़ का पार्ट होता है, तो वो क्या है थोड़ी सी उसकी पोजीशन हिल जाती है, जिसके कारण क्या होता है पूरा इंजन हिल जाता है हमारे गाड़ी का। जैसे जो गाड़ी का एक्सीडेंट होता है एक बार पानीपत में, तो गाड़ी का क्या था मैनीफोल्ड सरक गया था, तो उसको ठीक कर दिया था, तो Engine Light तो नहीं हुई थी ऑन उसकी। पर अब है जैसे मान लो कोई छोटी मोटी चीज़ है, कोई नट है वो ढीला हो गया, या मान लो जैसे उसके ऊपर कोई इम्पैक्ट पड़ा है, जैसे गाड़ी कहीं नीचे से लग गई, कोई फ्रंट से ठुक गई, तो उसके कारण भी Engine Light On हो जाती है। क्योंकि क्या होता है जब गाड़ी के ऊपर इम्पैक्ट पड़ता है तो हिल जाती है गाड़ी पूरी, हमें अंदर से फील नहीं होता, क्योंकि जो गाड़ी के क्रम्पल जोन होते हैं वो ही एब्जॉर्ब कर लेते हैं बहुत ज़्यादा। तो तो कहने का मतलब यही है, कुछ ढीला हो गया नट वगैरह या कुछ भी कोई कमी है, जैसे छोटा मोटा कोई गैस गैस कैप वगैरह होगी, या कोई जैसे मान लो वो होता है गाड़ी का कोई वायर वगैरह ढीली होगी, तो इस कारण से भी हो सकता है। तो ये थे कुछ दस पॉइंट मैंने आपको बता दिए। तो वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर कर देना और चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना, जल्दी से वन के करवा दो, फिर एक इंटरेस्टिंग सी हम प्लेलिस्ट क्रिएट करेंगे। थैंक्स.